हेलो एवरीवन, सो आज की इस क्लास में Sociology के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। इस क्लास में टोटल थर्टी क्वेश्चंस रहने वाले हैं। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप नेट, जेआरएफ, पीजीटी, जीआईसी या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, प्रश्न है, सोशल पैथोलॉजी नामक पुस्तक किसने लिखी है? सोशल पैथोलॉजी नामक पुस्तक किसकी है? ऑप्शंस है Lemert, Ross, Max Weber, Ratzel. यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? सोशल पैथोलॉजी किसकी है? Lemert, Ross, Max Weber, Ratzel options है। राइट आंसर है लेमर्ट, ठीक है, लेमर्ट है ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। एंड लेमर्ट ने अपनी इस पुस्तक में, यानी कि किस पुस्तक में? सोशल पैथोलॉजी, ठीक है, सोशल पैथोलॉजी पुस्तक में लेमर्ट ने विचलन के दो प्रकार बताए हैं। विचलन के दो प्रकार बताए हैं, प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन, ठीक है। लेमर्ट ने अपनी पुस्तक सोशल पैथोलॉजी में विचलन के दो प्रकार बताए हैं, प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसने सामाजिक प्रक्रिया को समाजशास्त्र की विषय वस्तु माना? ऑप्शंस है Lester Frank Watt, George Simmel, Kerns, Max Weber. इनमें से किसने सामाजिक प्रक्रिया, सामाजिक प्रक्रिया यानी कि social process and social process इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। प्लेलिस्ट में आपको सोशल प्रोसेस सामाजिक प्रक्रिया के नाम से आपको फोल्डर मिल जाएगा।
जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं या पहली बार क्लास को देख रहे हैं, वे सभी चैनल का प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लीजिए। वहाँ पर अभी तक इस चैनल पर जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं, जितने भी क्लासेस ली गई हैं, उन सभी का फोल्डर आपको मिल जाएगा। एंड आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो सोशियोलॉजी से रिलेटेड, अभी तक जितनी भी क्लासेस यहाँ ली गई हैं सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए ली गई हैं, तो आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। सामाजिक प्रक्रिया को समाजशास्त्र की विषय वस्तु इनमें से किसने माना है? Lester Frank Ward, George Simmel, Currens, Max Weber options है। राइट आंसर जॉर्ज सिमेल होगा। जॉर्ज सिमेल ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जॉर्ज सिमेल ने सामाजिक प्रक्रिया को समाजशास्त्र की विषय वस्तु माना है। एंड इन्होंने यानी कि जॉर्ज सिमेल ने तीन प्रकार के समाजशास्त्र की बात की है, समान समाजशास्त्र, दार्शनिक समाजशास्त्र और स्वरूपात्मक समाजशास्त्र। ध्यान रखिएगा, जॉर्ज सिमेल ने समाजशास्त्र की तीन तरह की बात की है, तीन प्रकार के समाजशास्त्र की बात की है जॉर्ज सिमेल ने, समान समाजशास्त्र, दार्शनिक समाजशास्त्र और स्वरूपात्मक समाजशास्त्र। प्रश्न है, समाजशास्त्र में प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण उस व्यवहार पर विशेष महत्व देता है जिसे मूल्यांकित किया जा सकता है, परीक्षण किया जा सकता है, समझा जा सकता है या फिर प्रत्यक्ष रूप से अवलोकित किया जा सकता है। समाजशास्त्र में प्रत्यक्षवादी दृष्टिकोण उस व्यवहार पर विशेष महत्व देता है जिसे, बताइए, प्रत्यक्षवादी पॉजिटिविज्म की बात हो रही है, सही क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन डी होगा, प्रत्यक्ष रूप से अवलोकित किया जा सकता है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। एंड प्रत्यक्षवाद की जो अवधारणा है, पॉजिटिविज्म की जो अवधारणा है, अगस्त कॉम्ट की है। किसकी है? अगस्त कॉम्ट की। आपको कई बार बताया गया है, अगस्त कॉम्ट ने प्रत्यक्षवाद की अवधारणा दी है और अगस्त कॉम्ट को प्रत्यक्षवादी विचारक भी माना जाता है। और प्रत्यक्षवाद है क्या? तो ये एक तरीके से किसी भी घटना या कोई समस्या है उसका वैज्ञानिक पद्धति द्वारा किया गया अध्ययन ही प्रत्यक्षवाद कहलाता है। जिस तरीके से हम साइंस में हम स्टडी करते हैं किसी भी चीज़ की, ठीक है, उसी तरीके से हम क्या करते हैं, किसी भी कोई घटना घटित हुई, कोई समस्या है, उसका हम वैज्ञानिक पद्धति की तरह ही हम उसका अध्ययन करते हैं। यही क्या कहलाता है? प्रत्यक्षवाद कहलाता है। और यह अवधारणा अगस्त कॉम्ट की है। अगस्त कॉम्ट समाजशास्त्र के जनक हैं। 1838 में इन्होंने समाजशास्त्र शब्द दिया था और याद रखिएगा, समाजशास्त्र शब्द से पहले इन्होंने सामाजिक भौतिकी यानी कि सोशल फिजिक्स शब्द का प्रयोग किया था। फिर 1838 में इन्होंने उसकी जगह सोशल फिजिक्स की जगह सोशियोलॉजी शब्द दिया, समाजशास्त्र शब्द दिया है।
प्रश्न है, जब कोई निम्न जाति या जनजाति किसी द्विज जाति की जीवन शैली, पूजा पद्धति आदि को अपनाती है तो यह संस्कृतिकरण कहलाती है। यह अवधारणा संबंधित है। ऑप्शंस हैं Ruth Benedict, Srinivas, AC Meyer, Roy Burman. जब कोई निम्न जाति या जनजाति किसी द्विज जाति की जीवन शैली, पूजा पद्धति आदि को अपनाती है तो यह संस्कृतिकरण कहलाती है। अब इस अवधारणा से कौन संबंधित है? संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है? सही क्या होगा यहाँ पर? एंड संस्कृतिकरण, संस्कृताइजेशन, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है, आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा इसका। यहाँ पर एम एन श्रीनिवास होगा, M N Srinivas option B यहाँ पर राइट है। और संस्कृतिकरण की जो अवधारणा वाला जो फोल्डर है जिसके बारे में अभी आपको बताया गया है, एम एन श्रीनिवास की महत्वपूर्ण अवधारणाओं के नाम से आपको फोल्डर मिलेगा, जिस फोल्डर में दो क्लासेस मिलेंगी, एक तो संस्कृतिकरण पर ली गई थी और दूसरी प्रभुत्व जाति पे। ये दोनों ही अवधारणाएं एम एन श्रीनिवास की मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर बात की जाए इस अवधारणा के बारे में, यानी कि संस्कृतिकरण की अवधारणा के बारे में, तो एम एन श्रीनिवास ने यह अवधारणा यानी कि संस्कृतिकरण की अवधारणा अपनी पुस्तक religion and society among the Cooks of South India में दी थी। ठीक है, बुक का नाम क्या है? Religion and society among the Cooks of South India. Book याद रखिएगा, बुक एग्जाम्स में पूछी जाती है किस बुक में इन्होंने ये अवधारणा दी है। और इसकी अगर कुछ विशेषताओं की बात की जाए, हालांकि विशेषताएं कई सारी हैं, अगर आपने क्लासेस देखी हैं एम एन श्रीनिवास की संस्कृतिकरण वाली क्लास की है तो उसमें काफ़ी डिटेलिंग में बताया है कि अन्य समाजशास्त्रियों का भी क्या कहना है इस अवधारणा के बारे में, है ना। सारी बातें उस क्लास में डिटेलिंग में बताई गई है, तो उसे ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा है। फिलहाल यहाँ पर कुछ जो मुख्य बिंदु हैं उनके बारे में बातें हो रही है, तो आइए देख लेते हैं विशेषताएं या लक्षणों के बारे में। तो ये एक तरीके से संस्कृतिकरण की जो प्रक्रिया है वो जाति गतिशीलता को दर्शाती है। ठीक है, और संस्कृतिकरण का संबंध केवल हिंदुओं तक ही सीमित नहीं है और यह एक पदमूलक परिवर्तन है। ठीक है, पोजिशनल चेंज की बात करती है, इस प्रोसेस में पोजिशन, पोजिशनल चेंज आता है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। शामीरपेट गांव के अध्ययन पश्चात दुबे ने किस पुस्तक की रचना की है? शामीरपेट गांव पर अध्ययन किया है, फील्ड वर्क से रिलेटेड भी प्रश्न पूछा जाता है कि किसका शामीरपेट गांव पर अध्ययन रहा है, तो एस सी दुबे ने किया है। श्यामाचरण दुबे इनका पूरा नाम है। बुक्स दी गई हैं Indian societies, an Indian village, India's changing villages, the Kamar. Books ध्यान से देखकर बताइए कौन सी है। Indian societies, an Indian village, India's changing villages, the Kamar books हैं। एंड सोशियोलॉजी की इंपॉर्टेंट बुक्स पहले ही बताई जा चुकी है, उसका भी आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा।
यहाँ पर जो बुक है एन इंडियन विलेज है, एन इंडियन विलेज है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। एंड बाकी की सारी बुक्स भी श्यामाचरण दुबे की ही है, एस सी दुबे की ही है। ठीक है, तो आप लोग ये सारी बुक्स याद कर लीजिएगा, S C Dubey, S C Dubey की बुक्स हैं, इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है, रेडफील्ड तथा मिल्टन सिंगर के विचार में प्राथमिक नगरीकरण प्रक्रिया को किसके विकास से विशेषीकृत किया जाता है? लोक परंपरा, अभिजात परंपरा, वृहद परंपरा, लघु परंपरा। रॉबर्ट रेडफील्ड तथा मिल्टन सिंगर में इनके विचारों में जो प्राथमिक नगरीकरण की प्रक्रिया है इसे किसके विकास से विशेषीकृत किया जाता है? लोक परंपरा, अभिजात परंपरा, वृहद परंपरा या फिर लघु परंपरा। यहाँ पर सही क्या होगा? लघु परंपरा, लिटिल ट्रेडिशन, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। एंड यहाँ पर रॉबर्ट रेडफील्ड की प्रमुख अवधारणाओं के बारे में बात की गई है। चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी रॉबर्ट रेडफील्ड की प्रमुख अवधारणाएं हैं। कृषक समाज की अवधारणा, याद रखिएगा कृषक समाज की अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड की है। लघु और दीर्घ परंपरा की अवधारणा दी हुई है। लिटिल ट्रेडिशन लघु समुदाय की अवधारणा, लोक नाग लोक नागरीय सातत्य की अवधारणा, लोक समाज की अवधारणा और लोक संस्कृति की अवधारणा दी है। ये सारी अवधारणाएं रॉबर्ट रेडफील्ड की है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसमें से जैसे कि डायरेक्टली पूछ लिया जाता है लघु और जो दीर्घ परंपरा है या लघु या वृहद परंपरा की अवधारणा है किसकी है। ठीक है, फिर लिटिल कम्युनिटी से रिलेटेड यानी कि लघु समुदाय से प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि आ, किसने कहा है कि लघु समुदाय आ, जन्म से लेकर मृत्यु तक का प्रबंधन है, इस तरीके से कथन दे दिया जाता है। रॉबर्ट रेडफील्ड का कहना था। किसने गांव को लघु समुदाय का उदाहरण माना है, ठीक है, इस तरीके से भी पूछा जाता है। और एक लघु समुदाय की कुछ विशेषताएं हैं जिनकी बात इन्होंने की है या इन विशेषताओं में से किसकी बात रॉबर्ट रेडफील्ड ने नहीं की है, इस तरीके से भी पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, व्हाट इज फोक कल्चर नामक पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शंस है Robert Redfield, Ralph Linton, George M Foster, Malinowski. बताइए बताइए व्हाट इज फोक कल्चर किसकी है book? Robert Redfield, Ralph Linton, George M Foster, Malinowski options है।
राइट आंसर क्या होगा? George M Foster. George M Foster option C यहाँ पर राइट आंसर होगा। और रॉबर्ट रेडफील्ड ने अभी आपको बताया गया है लोक संस्कृति, फोक कल्चर का कॉन्सेप्ट दिया था, अवधारणा दी थी। यहाँ पर what is folk culture book है जो कि जॉर्ज एम फोस्टर की है। प्रश्न है, वे मानदंड जो समाज में एक आदर्श स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं मूल्य कहे जाते हैं, यह कथन है। ऑप्शंस है Radha Kamal Mukherjee, Johnson, William Perry, Kingsley Davis. बताइए, वे मानदंड जो समाज में एक आदर्श स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं मूल्य कहे जाते हैं, यह कथन किसका है? Radha Kamal Mukherjee, Johnson, William Perry, Kingsley Davis options है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? जॉनसन होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, जॉनसन यहाँ पर राइट है। अब सामाजिक मूल्य यानी कि सोशल वैल्यूज़ की बात की जाए तो इसमें जैसा कि आप सभी जानते हैं जो महत्वपूर्ण योगदान रहा है वो राधा कमल मुखर्जी का रहा है। ठीक है, राधा कमल मुखर्जी का रहा है। और इन्होंने अपनी जो पुस्तक है, जिस पुस्तक में इन्होंने बात की है सोशल वैल्यूज़ की, उसके बारे में बात की गई है the social structure of values. याद रखिएगा the social structure of values और द डायमेंशंस ऑफ वैल्यूज़, ये दो बुक है जिसमें राधा कमल मुखर्जी ने मूल्यों के संसरण और मूल्यों की संरचना का वर्णन किया है। ठीक है, ये याद रखिएगा। किन दो पुस्तकों में? ये दो पुस्तकें हैं, इन्हें आप लोग याद कर लीजिएगा। प्रश्न है, निम्न में से किसके मतानुसार सभी स्थानों पर संस्कृतियों के समक्ष मानव की स्थिति एक मातहत एक अधीनस्थ की है और वह संस्कृति परक शक्तियों का मात्र एक अभिकर्ता है? ऑप्शन है Ralph Linton, Kroeber, S C Dubey, Milton Singer. बताइए, निम्न में से किसके मतानुसार सभी स्थानों पर संस्कृतियों के समक्ष मानव की स्थिति एक मातहत एक अधीनस्थ की है और वह संस्कृति परक शक्तियों का मात्र एक अभिकर्ता है, एक एजेंट है? ऑप्शन है Ralph Linton, Kroeber, S C Dubey, Milton Singer. यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? कौन सा ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा? क्रोबर, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। ठीक है, क्रोबर यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, निम्न में से किसने संस्कृति की चार अवस्थाओं का वर्णन किया है? शिकारी एवं कंदमूल फल एकत्रित अवस्था, पशुपालन अवस्था, कृषक अवस्था और औद्योगिक अवस्था। ऑप्शन है S C Dubey, Morgan, Ralph Linton, Spencer. S C Dubey, Morgan, Ralph Linton, Spencer option है। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर संस्कृति की इन चार अवस्थाओं की बात किसने की है? राइट आंसर स्पेंसर है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। स्पेंसर की कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, आइए देख लेते हैं, जैसे कि फर्स्ट प्रिंसिपल्स, ठीक है, फर्स्ट प्रिंसिपल्स हो जाएगी, सोशल स्टैटिक्स हो जाएगी, फिर एक बुक है द प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है, द प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी है, प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है, दो बार रिपीट हो गए, और प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स, ठीक है, प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं स्पेंसर की, इन्हें याद रखिएगा। इसके अलावा स्पेंसर को सामाजिक डार्विनवादी कहा जाता है और स्पेंसर ने सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत दिया था। सबसे पहले स्पेंसर ने सोशल स्ट्रक्चर, सामाजिक संरचना की अवधारणा दी थी और सामाजिक संरचना की जो तुलना है वो मानवीय शरीर से स्पेंसर ने की है। ये इन बातों को भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न इनसे भी बनता है। प्रश्न है, निम्न में से किसने अपराध की व्याख्या हीन भावना के आधार पर की? हीन भावना के आधार पर अपराध की बात किसने की है? अपराध यानी कि क्राइम, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका भी प्लेलिस्ट में आपको फोल्डर मिल जाएगा। आइए ऑप्शंस देखते हैं, Alfred Adler, Toft, Reclus, David Abrahamsen. बताइए यहाँ पर सही क्या होगा? Alfred Adler, Toft, Reclus, David Abrahamsen options है। अपराध की व्याख्या हीन भावना के आधार पर इनमें से किसने की है? अपराध की बात की जाए तो अपराध एक तरीके से सामाजिक विघटन का ही एक स्वरूप है। सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन, सामाजिक विघटन, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है, ठीक है। तो अपराध यानी कि क्राइम सामाजिक विघटन का ही एक, एक महत्वपूर्ण स्वरूप माना जाता है और समाज में ही अपराधी, आप जैसे जानते हैं चूँकि अपराधी तो अलग रहेंगे ही नहीं, समाज का ही एक भाग है। और जैसा कि लोम्ब्रोसो ने कहा था कि अपराधी जनजात से ही, व्यक्ति जन्म से ही अपराधी होता है, इस बात का खंडन सदरलैंड ने कहा किया था कि नहीं, व्यक्ति जन्म से ही अपराधी नहीं होता है, बल्कि वो समाज में रहकर ही अपराधी गतिविधियों को सीखता है, अपराधी बनता है, ठीक है। तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा। और प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जाता है कि अपराध, जो अपराधी एक तरीके से जो अपराध है, क्राइम, क्राइम, ठीक है, क्राइम कैसी अवधारणा है, कानूनी है, सामाजिक है, तो यह याद रखिएगा दोनों ही है, ठीक है, सामाजिक और कानूनी दोनों ही अवधारणा है क्राइम। अब यहाँ पर बात करा, बात की जाए राइट आंसर की कि इनमें से किसने अपराध की व्याख्या हीन भावना के आधार पर की है, तो अल्फ्रेड एडलर है, ठीक है, अल्फ्रेड एडलर है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा।
अब सेथना ने किस तरीके से परिभाषित किया अपराध के बारे में, इंपॉर्टेंट है। अपराध एक ऐसा कार्य है या त्रुटि है जिसके लिए कानून दंड देता है, ठीक है। अपराध एक ऐसा कार्य या त्रुटि है जिसके लिए कानून दंड देता है, इस तरीके से परिभाषित सेथना ने किया है। गिलिन एंड गिलिन ने क्या कहा है कि कानून की दृष्टि से अपराध किसी देश के कानून के विरुद्ध कार्रवाई है। कानून की दृष्टि से देखा जाए तो जो अपराध है, क्राइम है, वह किसी भी देश के कानून के विरुद्ध की गई गतिविधियां, की गई कार्रवाई या किया गया व्यवहार है, वही क्राइम है, ठीक है। तो इन दो जो परिभाषाएं हैं ये दोनों, इन्हें याद रखिएगा। प्रश्न है, निम्न में से किसने कहा है कि अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण आत्मनियंत्रण है? अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण को आत्मनियंत्रण इनमें से किसने माना है? और सोशल कंट्रोल यानी कि सामाजिक नियंत्रण, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है। ऑप्शन है Auguste Comte, Kingsley Davis, Bottomore, Green. बताइए अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण को आत्मनियंत्रण किसने कहा है? यहाँ पर सही क्या होगा? इनमें से किसने अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण को आत्मनियंत्रण कहा है, सेल्फ कंट्रोल कहा है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा अगस्त कॉम्ट, ठीक है, अगस्त कॉम्ट होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगस्त कॉम्ट प्लस, ठीक है, अगस्त कॉम्ट प्लस ओल्सन, याद रखिएगा ओल्सन, ये दोनों हैं, ठीक है। हो सकता है ऑप्शन में अगस्त कॉम्ट ना हो तो इन दोनों का नाम याद रखिएगा। ओल्सन और अगस्त कॉम्ट दोनों का ही ये मानना है, दोनों ने ही कहा है कि अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण आत्मनियंत्रण है। अब सामाजिक नियंत्रण के जैसे बारे में आप, जिसके बारे में आप लोगों को कई बार बताया गया है, सामाजिक नियंत्रण का जो सर्वप्रथम वर्णन है अमेरिकन समाजशास्त्री ई ए रॉस ने अपनी पुस्तक सोशल कंट्रोल में किया था। बुक इंपॉर्टेंट है, बुक अक्सर पूछ ली जाती है किस बुक में समाजशास्त्री ने अवधारणा दी है। तो सबसे पहले याद रखिएगा, सबसे पहले वर्णन अमेरिकन समाजशास्त्री हैं ई ए रॉस, इन्होंने अपनी बुक सोशल कंट्रोल में किया है और ये बुक आती है 1901 में, ठीक है, 1901 में बुक आती है और सामाजिक नियंत्रण के जनक ई ए रॉस को ही माना जाता है, ठीक है। प्रश्न है, किसका तर्क है कि संघर्ष संभवतः दो तरीके के परिणाम को जन्म देता है, संगठनात्मक और विघटनात्मक? ऑप्शंस है Karl Marx, Parsons, Coser, Turner. Karl Marx, Parsons, Coser, Turner options है। इनमें से किसका तर्क है कि संघर्ष दो तरीके के परिणाम को जन्म देता है, संगठनात्मक और विघटनात्मक?
राइट आंसर क्या होगा? कोजर, लेविस कोजर होगा। और टर्नर ने लेविस कोजर के बारे में क्या कहा है? लेविस कोजर को टर्नर ने संघर्षात्मक प्रकार्यवादी माना है, ठीक है। इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है यहाँ पर, सॉरी हाँ, कोजर ने संघर्ष का प्रकार्यात्मक सिद्धांत जो दिया हुआ है किस पुस्तक में दिया है? बुक का नाम है the function of social conflict, ठीक है। पुस्तक का नाम क्या है? The function of social conflict है। और ये कोजर ने अपना इस बुक में संघर्ष का प्रकार्यात्मक सिद्धांत दिया था और दो तरह के संघर्ष में इन्होंने भेद किया है, अंतर किया है, यथार्थवादी संघर्ष और गैर यथार्थवादी संघर्ष, ठीक है। कोजर ने दो तरह के संघर्षों में भेद किया है, यथार्थवादी संघर्ष और गैर यथार्थवादी संघर्ष। प्रश्न है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन नामक पुस्तक प्रतिपादित की गई F G Bailey, C H Cooley, Raymond Firth, Ginsberg. Social organisation किसकी है पुस्तक ये? सोशल ऑर्गेनाइजेशन, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? C H Cooley, C H Cooley option B यहाँ पर राइट होगा। और सी एच कूले ने अपनी इसी पुस्तक में सोशल ऑर्गेनाइजेशन में प्राथमिक समूह, जिसे प्राइमरी ग्रुप कहा जाता है, इसकी अवधारणा दी है। और सोशल ग्रुप यानी कि जो सामाजिक समूह है, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया गया है, जिसमें प्राथमिक समूह के बारे में भी बताया गया था। अब प्राथमिक समूह से के बारे में सी एच कूले का क्या कहना है? इनका कहना है कि प्राथमिक समूह व्यक्तियों का एक ऐसा संकलन है जिनके बीच में आमने सामने के मध्य संबंध और सहयोग पाए जाते हैं, ठीक है। व्यक्तियों का ऐसा संकलन जिनके बीच में प्रत्यक्ष तौर पर जो घनिष्ठ संबंध है, सहयोग है, ये पाया जाता है, प्राथमिक संबंध और सहयोग पाया जाता है, उसको ही इन्होंने क्या कहा है, कूले ने प्राइमरी ग्रुप कहा है। और इसके अलावा प्राथमिक समूह के उदाहरण से भी संबंधित प्रश्न पूछा जाता है कि कूले ने प्राथमिक समूह के उदाहरण किसे बताया है, तो तीन बताया है, परिवार को, पड़ोस को और जो friend group sorry play group होता है ना, उसको उसको बताया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इस तरीके से भी पूछा जाता है। और अर्ध प्राथमिक समूह, एक तो प्राथमिक समूह की अवधारणा है, एक अवधारणा कूले की है अर्ध प्राथमिक समूह, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। सोशल ग्रुप जब पढ़ाया गया है तो उसमें इस कॉन्सेप्ट के बारे में भी बताया गया था।
प्रश्न है, इनमें से किसने प्राथमिक समूह के निर्माण के लिए तीन आवश्यक भौतिक दशाओं का वर्णन किया है? शारीरिक समीपता, लघु आकार, संबंधों की अवधि। शारीरिक समीपता, लघु आकार, संबंधों की अवधि, ये तीन जो आवश्यक भौतिक दशाएं हैं या तीन आधारभूत तत्व हैं प्राइमरी ग्रुप से रिलेटेड, किसने बताए हैं? ऑप्शंस हैं MacIver and Page, Bierstedt, Kingsley Davis, Johnson. सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा Kingsley Davis. Kingsley Davis option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और किंग्सले डेविस की एक इंपॉर्टेंट बुक का नाम क्या है? ह्यूमन सोसाइटी है, मानवीय समाज या मानव समाज, ठीक है, ह्यूमन सोसाइटी। इससे संबंधित भी प्रश्न पूछा जाता है कि बुक किसकी है। और इसके अलावा किंग्सले डेविस ने अपने सभी अध्ययनों में स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म जो पर्सपेक्टिव है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम या संरचनात्मक प्रकार्यात्मक परिप्रेक्ष्य का प्रयोग किया है अपने सभी अध्ययनों में, इस बात को भी याद रखिएगा। अब प्राइमरी ग्रुप के बारे में बात हुई, प्राथमिक समूह के बारे में, तो इसकी कुछ विशेषताएं आइए देख लेते हैं। प्राथमिक समूह क्या है? व्यक्तियों का समूह है, उद्देश्यों की समानता पाई जाती है, अनौपचारिक संबंध होता है, ठीक है। द्वितीयक समूह में क्या हो जाएगा? औपचारिक संबंध हो जाएंगे, लघु आकार होता है और सामूहिकता की भावना पाई जाती है। ये कुछ विशेषताएं थी प्राथमिक समूह की। प्रश्न है, किसने कहा है कि विस्तृत परिवार रक्तमूलक परिवार के नाम से जाने जाते हैं? Lerner, Kingsley Davis, Leslie Gerould, अरस्तु। बताइए, जो विस्तृत परिवार है उसे रक्तमूलक परिवार के नाम से जाना जाता है, ऐसा किसने कहा है? Lerner, Kingsley Davis, Leslie Gerould, अरस्तु है ऑप्शंस। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर लेस्ली गेरोल्ट है, ठीक है, लेस्ली गेरोल्ट है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब बात की जाए विस्तृत परिवार की कि विस्तृत परिवार किसे कहा जाता है, तो कोई भी नाभिकीय परिवार ले लिया जाए या संयुक्त परिवार, ठीक है। जब कभी भी नाभिकीय परिवार या संयुक्त परिवार में अन्य कोई नातेदार रिश्तेदार आकर रहने लग जाता है, उसका सदस्य बन जाता है उस परिवार का, तो ऐसा परिवार विस्तृत परिवार कहलाता है, ठीक है। आप लोगों को बताया गया, अगर आपको याद है, ठीक है, आप लोगों को बताया गया है। और परिवार फैमिलीज टॉपिक को कंप्लीट कराया गया है, इसका भी आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा। नाभिकीय परिवार जिसे एकांकी परिवार कहा जाता है, इसमें कौन कौन आते हैं? माता पिता और उनके अविवाहित बच्चे, ठीक है। तो जब न्यूक्लियर फैमिली और जॉइंट फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली या जॉइंट फैमिली में कोई रिलेटिव्स, ठीक है, अन्य नातेदार रिश्तेदार आकर रहने लग जाते हैं, उस फैमिली का सदस्य बन जाते हैं, तो ऐसा परिवार विस्तृत परिवार कहलाता है। आइए आगे देखते हैं। प्रश्न है, परिवार का वर्गीकरण तीन भागों में किया है, साधारण परिवार, मिश्रित परिवार, संश्लिष्ट परिवार। ऑप्शंस है चट्टोपाध्याय, लेस्ली वाइट, ऑगबर्न, वेस्टरमार्क। बताइए, Chattopadhyay, Leslie White, Ogburn, Westermarck options है। परिवार का इस तरीके से वर्गीकरण साधारण परिवार, मिश्रित परिवार और संश्लिष्ट परिवार में किसने किया है? राइट क्या होगा यहाँ पर? Right answer Chattopadhyay, option A यहाँ पर राइट होगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, जब पति या पत्नी में से किसी की मृत्यु होने पर दूसरा पक्ष पुनर्विवाह कर लेता है और पूर्व एवं पश्चात के अविवाहित बच्चे साथ रहते हों ऐसे परिवार में, तो ऐसा परिवार क्या कहलाता है? ऑप्शंस है संश्लिष्ट परिवार, मिश्रित परिवार, विस्तृत परिवार, संयुक्त परिवार। बताइए, जब पति या पत्नी में से किसी की मृत्यु हो रही है, दोनों में से एक की किसी की मृत्यु हो और दूसरा पक्ष पुनर्विवाह कर ले और उसके पहले के और उसके बाद के, ठीक है, पहले के विवाह के बच्चे और बाद के विवाह के बच्चे, अविवाहित बच्चे साथ रहने लग जाएं, साथ रहते हों, तो ऐसा जो परिवार है वो क्या कहलाता है? क्या कहलाएगा? संश्लिष्ट परिवार, मिश्रित परिवार, विस्तृत परिवार या फिर संयुक्त परिवार। सही क्या होगा? मिश्रित परिवार, ठीक है, मिश्रित परिवार ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। और मिश्रित परिवार की बात किसने की है? चट्टोपाध्याय ने की है। याद रखिएगा, इस तरह के परिवार की बात, मिश्रित परिवार को इस तरीके से परिभाषित किया है चट्टोपाध्याय ने, ठीक है। क्यों बोला जा रहा है इस तरीके से परिभाषित किया है? क्योंकि मर्डॉक ने भी मिश्रित परिवार की बात की है, ठीक है। मर्डॉक ने परिवार के दो प्रकार बताए हैं, स्वतंत्र नाभिकीय परिवार और मिश्रित परिवार, ये याद रखिएगा। जिमरमैन ने न्यासिता परिवार, गृहस्थ परिवार और आणविक परिवार की बात की है। इससे भी संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो ये परिवार के जो प्रकार बताए गए हैं इन्हें याद रख लीजिएगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। प्रश्न है, पूर्वाभासी समाजीकरण की अवधारणा के जनक कौन है? मर्टन, जॉनसन, कूले, मीड। पूर्वाभासी समाजीकरण की अवधारणा बताइए किसकी है? एंड समाजीकरण, सोशलाइजेशन, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है।
यहाँ पर सही क्या होगा? पूर्वभाषी समाजीकरण की अवधारणा किसकी है? रॉबर्ट किंग मर्टन की है। Robert King Merton, option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब पूर्वभाषी समाजीकरण या इसे प्रत्याशित समाजीकरण भी कहा जाता है, ऐसे भी याद रखिएगा। ज़रूरी नहीं है पूर्वभाषी समाजीकरण ही पूछा जाए, प्रत्याशित समाजीकरण इस तरीके से भी पूछा जाता है। तो ये क्या होता है कि व्यक्ति कई बार भविष्य में आने वाली भूमिकाओं का पहले से ही क्या करने लगता है, वो प्रैक्टिस करने लगता है, उसको सीखने लगता है, उसकी तैयारी करता है, उसको ही क्या कहा है, पूर्वभाषी समाजीकरण या प्रत्याशित समाजीकरण कहा जाता है। जैसे कि विवाह से पहले ही लड़कियों का खाना बनाना सीखना, सिलाई कढ़ाई सीखना, ठीक है, ये प्रक्रिया किसके अंतर्गत आएगी? प्रत्याशित समाजीकरण या पूर्वभाषी समाजीकरण के अंतर्गत आएगी। प्रश्न है, समायोजन असहमत रहने के लिए समझौता है, यह तर्क है। ऑप्शंस है Park and Burgess, Gillin and Gillin, Jones, Weber. समायोजन असहमत रहने के लिए समझौता है, ये किसका कहना है? और समायोजन के बारे में हम लोगों ने कहाँ बात की है? सोशल प्रोसेस, सामाजिक प्रक्रिया। समायोजन किसके अंतर्गत आएगा? सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत आएगा। समायोजन असहमत रहने के लिए समझौता है, ऐसा किसका तर्क है, किसने कहा है? जोन्स। जोन्स का कहना है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। और गिलिन एंड गिलिन ने समायोजन के दो प्रकार बताए हैं, समन्वित समायोजन और उच्च कोटि अधीनस्थ समायोजन। ठीक है, समन्वित समायोजन और उच्च कोटि अधीनस्थ समायोजन की बात गिलिन एंड गिलिन ने की है। प्रश्न है, संघर्ष से एकीकरण की ओर बढ़ने का पहला चरण है समायोजन, एकीकरण, आत्मसात, संपर्क। बताइए, संघर्ष से एकीकरण की ओर बढ़ने का पहला चरण इनमें से क्या है? सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या होगा? समायोजन होगा। ठीक है, समायोजन होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। फीचर क्या कहते हैं समायोजन के बारे में? समायोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति या समूह संघर्ष को रोकने या कम करने या समाप्त करने के लिए अंतरक्रिया करते हैं। ठीक है, समायोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति या दो या दो से अधिक समूह हैं जो संघर्ष को रोकने, ठीक है, कि संघर्ष ना हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, या कम हो या उसको ख़त्म करने के लिए जो अंतरक्रिया करते हैं वह ही क्या कहलाती है, समायोजन कहलाती है। ठीक है, और समायोजन किसके अंतर्गत आएगी, सहयोगी समा सहयोगी समाजीकरण के अंतर्गत समायोजन आएगी। प्रश्न है, किसके अनुसार आरंभ में वर्ग जाति व्यवस्था से जुड़ा था? प्रारंभ में वर्ग यानी कि क्लास कास्ट सिस्टम से जुड़ा था, ऐसा तर्क किसका है? Bottomore, Yogendra Singh, Andre Beteille, Risley options हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? Bottomore, Yogendra Singh, Andre Beteille, Risley options हैं। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर योगेंद्र सिंह हो जाएगा। ठीक है, योगेंद्र सिंह होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। क्यों इनका ऐसा कहना था कि जो शुरू शुरुआत में प्रारंभ में जो वर्ग है वो जाति व्यवस्था से जुड़ी हुई थी, क्योंकि इनका कहना था कि जो उच्च जातियाँ थी शुरुआत में प्रारंभ में जो उच्च जाति थी उनका ही आर्थिक संसाधनों पर क्या था, नियंत्रण था। ठीक है, इसीलिए वे उच्च जातियाँ ही क्या थी, उच्च वर्ग में भी आती थी, इसलिए और जो निम्न जातियाँ थी वो निम्न वर्ग के अंतर्गत आते थे। जो उच्च जातियाँ थी उनका आर्थिक संसाधनों पर नियंत्रण था। ठीक है, और इस वजह से जो उच्च जातियां हैं वो उच्च वर्ग के अंतर्गत आते थे, वही उच्च वर्ग भी थे, और निम्न जातियां निम्न वर्ग में आते थे। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर योगेंद्र सिंह होगा राइट। प्रश्न है, किसका तर्क है कि लोकतांत्रिक परिप्रेक्ष्य में जाति भारतीय समाज का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्रभावशाली केंद्रीय तत्व बनकर उभरा है? ऑप्शन है Rudolph and Rudolph, Ghurye, D N Majumdar, Anthony Giddens. सही क्या होगा? लोकतांत्रिक परिप्रेक्ष्य में जाति भारतीय समाज का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्रभावशाली केंद्रीय तत्व बनकर उभरा है, ऐसा किसका कहना है? Right answer option A Rudolph and Rudolph होगा। रुडोल्फ एंड रुडोल्फ है ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। और रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ने लोकतांत्रिक प्रक्रिया में, याद रखिएगा, लोकतांत्रिक प्रक्रिया में जातीय ध्रुवीकरण का अध्ययन किया था और इन्होंने पाया था कि जातियों का तीन स्तरों पर ध्रुवीकरण होता है। कौन-कौन से तीन स्तर हैं? ऊर्ध्वाधर ध्रुवीकरण, ठीक है, क्षैतिज ध्रुवीकरण और तीसरा विभेदक ध्रुवीकरण।
लोकतांत्रिक प्रक्रिया में जाति ध्रुवीकरण का रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ने अध्ययन किया था। उन्होंने पाया कि जातियों का तीन स्तरों पर ध्रुवीकरण होता है। तीन स्तर हैं, पहला ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर ध्रुवीकरण, दूसरा क्षैतिज ध्रुवीकरण और तीसरा विभेदक ध्रुवीकरण। यहाँ पर ऑप्शन ए राइट है। प्रश्न है ऑर्गेनाइजेशन मैन। अब ये जो अवधारणा है, ये जो कॉन्सेप्ट है वो किसका है? ऑर्गेनाइजेशन मैन। ऑप्शंस है Veblen, Raymond Firth, William White, Herbert Marcuse. बताइए राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? Right answer organisation man, William H White. Option C यहाँ पर राइट है। ऑर्गेनाइजेशन मैन को हिंदी में क्या कहा जाएगा? संगठन व्यक्ति, संगठनात्मक व्यक्ति या संगठन व्यक्ति की जो अवधारणा है, ऑर्गेनाइजेशन मैन की जो अवधारणा है वो विलियम वाइट की है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। विलियम वाइट ने नाइनटीन फिफ्टी, उन्नीस सौ पचास में अमेरिका के श्वेत वसन वर्ग के लोगों का अध्ययन किया था और उन्होंने पाया कि ये जो श्वेत वसन वर्ग हैं ये लोग जो बड़े-बड़े कारखाने हैं, व्यापारिक जो संगठन हैं उनमें काम करते हैं और इतनी निष्ठा के साथ ये कंपनी, कंपनी से जुड़ करके काम करते हैं कि ये जो पूरी सोसाइटी है, ठीक है, सोसाइटी जो नातेदारी है, नातेदार किनशिप सिस्टम है, नातेदार है, पूरी सोसाइटी से अलग हो जाते हैं, ठीक है, पूरा पूरा जो निष्ठा है, पूरा या अपना पूरा जो जीवन है वो उसी कंपनी में लगा देते हैं, इतनी निष्ठा से वे काम करते हैं। इसी को ही उन्होंने क्या कहा था, संगठनात्मक व्यक्ति या संगठन व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन मैन की ये जो अवधारणा है या उसे कहकर पुकारा था, ये जो कॉन्सेप्ट है इन्होंने विलियम एच वाइट ने दिया था। प्रश्न है बुर्जुआकरण की अवधारणा किसकी है? बुर्जुआकरण, ऑप्शन है Karl Marx, Goldthorpe, Hegel, Lukács. बताइए यहाँ पर सही क्या होगा? बुर्जुआकरण की अवधारणा क्या है?
राइट आंसर गोल्डथोर्प है। गोल्डथोर्प का कॉन्सेप्ट है, गोल्डथोर्प की अवधारणा है बुर्जुआकरण की। अब इस बुर्जुआकरण में इस इसे क्या कहा जाता है बुर्जुआकरण? तो एक तरीके से ऐसे समझा जा सकता है, जब श्रमिकों की स्थिति बेहतर होने लगती है पहले से तो इसे बुर्जुआकरण कहते हैं। या फिर यूँ कहा जाए कि सर्वहारा का बुर्जुआ बनने की जो प्रक्रिया है उसे बुर्जुआकरण कहा जाता है। या मध्यम वर्ग के जो मध्यम वर्ग है, मिडिल क्लास है, उसके जो लक्षण है वो निम्न वर्ग या श्रमिक वर्ग में जब नज़र आने लगते हैं तो ये प्रक्रिया ही बुर्जुआकरण कहलाती है। ठीक है, और इससे संबंधित कुछ अवधारणाएं हैं, जैसे कि सर्वहाराकरण की अवधारणा कार्ल मार्क्स ने दी है, पतित बुर्जुआ कर जो बुर्जुआ की अवधारणा है वो भी कार्ल मार्क्स की है। ठीक है, प्रश्न है या किसका कहना है कि समस्त सामाजिक परिवर्तन या विकास परस्पर विरोधी तत्वों या विचारों के आपसी संघर्ष का परिणाम है? Hegel, Althusser, Blauner, Thomas, Hobbes options हैं। यहाँ पर क्या होगा? Hegel, Althusser, Blauner, Thomas, Hobbes हैं। समस्त सामाजिक परिवर्तन या विकास परस्पर विरोधी तत्वों या विचारों के आपसी संघर्ष का परिणाम है, ऐसा कहना किसका है? हीगल, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। ठीक है, हीगल है यहाँ पर। और हीगल का ये मानना था कि इतिहास में जो इतिहास है या समाज है यह विचारों से या चेतना से ही संचालित होता है। चेतनाओं में जब द्वंद्व होता है, विचारों में जब द्वंद्व होता है, तो उसके परिणाम स्वरूप ही समाज में क्या आता है, परिवर्तन आता है या विकास होता है। और हीगल ने चेतनाओं की, ठीक है, चेतनाओं की तीन अवस्थाओं की बात की थी, वाद, प्रतिवाद और संवाद। ये याद रखिएगा, चेतनाओं की अवस्थाओं की तीन बात जो बात, बात इन्होंने की है या चेतनाओं के तीन प्रकार जो बताए हैं इन्होंने, वाद, प्रतिवाद, संवाद, इस तरीके से पूछा जाता है, ये हीगल ने बताए हैं। प्रश्न है कम्युनिटी एंड सोसाइटी। अब ये पुस्तक किसकी है? Community and society, Sumner, MacIver, Tony, Simmel. Community and society, community and society किसकी हो जाएगी?
टॉनीज की हो जाएगी, ठीक है, टॉनीज की हो जाएगी। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जर्मन समाजशास्त्री परिषद के संस्थापक हैं, ठीक है, टॉनीज, ये याद रखिएगा, जर्मन समाजशास्त्री पर, जो परिषद है उसके संस्थापक टॉनीज हैं। और इनका कहना था कि जो समाजशास्त्र का जो मुख्य उद्देश्य है ये सामाजिक संबंधों का अध्ययन करना है, ठीक है। इनका क्या कहना था कि जो समाजशास्त्र है उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो सामाजिक संबंधों का अध्ययन करना था। और इन संबंधों का जो निर्माण होता है वो किससे होता है, मानवीय इच्छाओं से होता है, ठीक है, मानवीय इच्छाओं से होता है। और इच्छाओं के दो प्रकार बताए थे, दो तरह की इच्छाएं होती हैं, एक प्राकृतिक इच्छा और दूसरी तार्किक इच्छा, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, इस तरीके से पूछा जाता है प्राकृतिक इच्छा और तार्किक इच्छा की बात किसने की है, तो टॉनीज ने की है। प्रश्न है structure and function in primitive society, इस पुस्तक के लेखक कौन है? Levi Strauss, Nadel, Malinowski, Radcliffe Brown. Structure and function in primitive society किसकी हो जाएगी ये book? Structure and function in primitive society, right answer Radcliffe Brown है। रेडक्लिफ ब्राउन ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब आइए इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में बात कर लेते हैं। African system of kinship and marriage, ठीक है, African system of kinship and marriage है। Social organisation of Australian tribes, ठीक है, social organisation of Australian tribes है। फिर the natural science of society, ये तीन इंपॉर्टेंट इनकी बुक है रेडक्लिफ ब्राउन की। प्रश्न है निम्न कथन में से रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है? कथन है संस्कृतिकरण सामाजिक परिवर्तन को एक प्रक्रिया है। संस्कृतिकरण सामाजिक परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, औपचारिक, आंतरिक, बाह्य या फिर आदर्शात्मक। संस्कृतिकरण सामाजिक परिवर्तन की एक आंतरिक प्रक्रिया है, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है भारत में सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में ब्राह्मणीकरण की अवधारणा का प्रथम इस्तेमाल किया गया था। ऑप्शन है Andre Beteille, F G Bailey, Srinivas, Yogendra Singh. और यहाँ पर सोशल चेंज यानी कि सामाजिक परिवर्तन इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है। प्लेलिस्ट में आपको दो फोल्डर मिलेगा, एक फोल्डर सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत से संबंधित है, जितनी भी थ्योरीज हैं जैसे कि सोरोकिन का सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत, पैरेटो का सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत, स्पेंगलर और टॉयनबी, इन सभी की अलग अलग क्लासेस ली गई हैं। और एक फोल्डर आपको मिलेगा सोशल चेंज से रिलेटेड MCQs का।
दोनों ही फोल्डर में जितनी भी क्लासेस है आपको देखनी है, क्योंकि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड प्रश्न आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्रीनिवास हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। भारतीय सामाजिक परि, भारत में सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में जो ब्राह्मणीकरण की अवधारणा है, इसका पहले प्रयोग किसने किया है? श्रीनिवास ने किया था। और फिर ब्राह्मणीकरण के जगह पर इन्होंने संस्कृतिकरण शब्द का प्रयोग किया था उसकी जगह पर, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। I hope ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड इस वीडियो जित इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.